पर डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य नामांकन दाखिल करेंगे, जिसको लेकर तमाम तैयारियां हैं। लेकिन उससे पहले वो मां का आशीर्वाद लेने के लिए पहुंचे। सिराथू के कड़ा स्थित मां शीतला मंदिर में दर्शन करने के लिए पहुंचे। डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य नामांकन के लिए रवाना हो चुके हैं और ऐसे में तमाम तैयारियां भी है और इसी के साथ कार्यकर्ताओं में भी भारी उत्साह देखने को मिल रहा है। तो सिराथू सीट से वो नॉमिनेशन दाखिल करेंगे और उससे पहले बीजेपी के कार्यकर्ताओं में भारी उत्साह देखने को मिल रहा है। तो केशव प्रसाद मौर्य नामांकन दाखिल करने से पहले यहाँ पर पूजा अर्चना करते हुए भी नजर आए हैं, मां का आशीर्वाद लेने के लिए पहुंचे। हमारे साथ अधिक जानकारी के साथ संवाददाता राकेश जुड़ चुके हैं। राकेश, सिराथू से आज नामांकन दाखिल करेंगे, क्या कुछ तैयारी, कार्यकर्ताओं में कितना उत्साह?
तरन्नुम को बता दें कि केशव प्रसाद मौर्य आज नामांकन कर रहे हैं, जो सिराथू विधानसभा में प्रत्याशी घोषित हुए हैं। उसके बाद से पहले उन्हें लगभग 8:30 बजे अपने घर से निकले और सबसे प्रथम वो अपनी माता जी का आशीर्वाद दिया, जहां पर उनकी माता जी ने उनका तिलक लगा के आरती उतार कर उनकी जीत का आशीर्वाद दिया। उसके बाद वो कड़ा धाम पहुंचे, जहां 51 शक्तिपीठों में से एक मां शीतला का मंदिर है। वहां पर उन्होंने दर्शन करने के बाद फिर वापस वो सिराथू पहुंचे हैं। सिराथू अपने कार्यालय पर उन्होंने लोग कार्यकर्ताओं के साथ बैठक करने के बाद वो अब जो बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा जी आ रहे हैं ओसा पुलिस लाइन में, उनको रिसीव करने के लिए वहां उनका काफिला निकल चुका है। तरन्नुम
जी राकेश, ऐसे में ये भी आपसे जानकारी चाहेंगे कि प्रशासन की तरफ से क्या कुछ तैयारी है, क्योंकि कार्यकर्ताओं में तो भारी उत्साह देखने को मिल रहा है।
जी तरन्नुम, आपको बता दूं, गुस्सा की बात करें तो उनका डिप्टी सीएम साहब का जैसे घर से निकले हैं, मां शीतला के दर्शन करने के बाद वापस लौट रहे थे तो सिराथू में कई जगह पर उनका फूल बरसा करके उनका स्वागत किया गया और उनको उनके कार्यकर्ता में इतना उत्साह है कि कार्यकर्ताओं का कहना है कि भारी मतों से डिप्टी सीएम यहाँ से जीत के जाएंगे, जो प्रदेश में एक रिकॉर्ड कायम होगा सिराथू विधानसभा का। तरन्नुम
जी राकेश, ऐसे में ये भी आपसे जानकारी चाहेंगे कि अब से कितनी देर में नामांकन के लिए, नॉमिनेशन के लिए वो पहुंच रहे हैं और कौन कौन से तमाम वो दिग्गज होंगे जो इस दरमियान वहां पर मौजूद होंगे?
आपको बता दें कि वो लगभग 12 बजे 12:30 बजे नामांकन करने के लिए कलेक्ट्रेट पहुंचेंगे। उनके साथ बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा जी होंगे और अब जो चुनाव प्रभारी यूपी में बीजेपी बनाए गए हैं धर्मेंद्र प्रधान होंगे। उनके साथ ही बताया जा रहा है कि अपना दल एस की राष्ट्रीय अध्यक्ष अनुप्रिया पटेल भी वहां पे मौजूद रहेंगी।
जी राकेश, ऐसे में ये भी जानकारी चाहेंगे, जिस तरीके से हम इस सीट पर देख रहे हैं तो बीजेपी का हमेशा से दबदबा रहा है और ऐसे में अगर केशव प्रसाद मौर्य की बात करें तो उनका एक अलग ही वर्चस्व है, तो ऐसे में बीजेपी की तरफ से क्या कुछ तैयारी, क्या कुछ आगे की रणनीति?
आपको बता दें कि यहाँ पे तो पहले अभी पिछली पंचवर्षीय में यहाँ बीजेपी जीती थी, उससे पहले 2012 में डिप्टी सीएम साहब जब बीजेपी की लहर नहीं थी तब यहाँ से वो विधायक चुन के गए थे। उससे पहले ये सीट बसपा की मानी जाती थी, लेकिन अब की बीजेपी कार्यकर्ताओं में यहाँ काफी उत्साह देखा जा रहा है। बीजेपी कार्यकर्ताओं का दावा है कि यहाँ से भारी मतों से डिप्टी सीएम को जीत दिलाई जाएगी। साथ ही यहाँ से जो कृष्णा पटेल का पल्लवी पटेल अपना दल प्रत्याशी बनाई गई है।
जी बिल्कुल राकेश, यहाँ पर कांटे की जो टक्कर है वो साफ तौर पर देखी जाएगी और यानी अब से थोड़ी देर में केशव प्रसाद मौर्य नॉमिनेशन के लिए पहुंचेंगे, तमाम तैयारियां भी है। राकेश, तमाम जानकारी हम तक पहुंचाने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।